देखते हैं जो भी बड़त हो रही है या तकर दे रहे हैं आप लोग देखे हम लगातार कहते हैं आज लोकतंत्र के बचाने की एक लड़ाई बाने राहूल गांदीजे के नित्वत में लड़ी जा रही है पिछले कई सालों से लगातार लोकतंत्र को दबाने की कोशिश की जा रही है हमने जिस तरीके से लोकतंत्रिक जो संसाइं हैं उनके ऊपर दबाओ बना कर कहीं न कहीं उसका माहोल उसके विपरीत आज जंता ने वोट दिया है और उसी का नतीज़ा है कि आप देख रहे हैं 266 सीटे इंडिया गटबंदन लगातार अपनी मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है जंता का जो मेंडेट है वो कॉंगरेस के साथ है वो इंडिया गटबंदन के साथ है दिल्ली में साथ सीटों का क्या रहेगा हैंचा गटबंदन हुआ है देखिए ये हमारा लोकसभा के लिए समिदान को बचाने के लिए गटबंदन बना था जिसका नाम इंडिया गटबंदन रहा उसमें आम आदिम पार्टी दिल्ली में कॉंग्रेस के साथ आई है और मुझे खुशी है कि एक मजबूत गटबंदन बना और जिसके नतीजा ये ह कि आज 5-6 सीटें दिल्ली में जीतने जा रहे हैं तो क्या मान लो इंडिया गटबंदन बड़त लेता है तो कल को परदानमंत्री पंद के लिए क्या सैंती आम बन पाएगी निश्चिती हमारे पास बहुत सारे ऐसे लोग है जो परदानमंत्री पंदने के लायक है मुझे विश्वास है लोगों ने मानिय राहूल गांदी जी को मानिय खडगे जी को एक मेंडेट दिया है और निश्चिती इंडिया गटबंदन उनका समर्तन करेगा देखते हैं जो भी बड़त हो रही है या तकर दे रहे हैं आप लोग देखिए हम लगातार कहते हैं आज लोगतांत्र की बचाने की एक लड़ाई मानिय राहूल गांदी जी के नित्वत में लड़ी जा रही है पिछले कई सालों से लगातार लोकतांत्र को दबाने की कोशिश की जा रही है हमने जिस तरीके से लोकतांत्रिक जो संसाएं हैं उनके उपर दबाओ बना कर कही न कहीं उसका माहूल उसके विपरीत आज जंता ने वोट दिया है और उसी का नतीज़ा है आप देख रहें 266 सीटे इंडिया गटबंदन लगातार अपनी मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है मुझे पूरा विश्वास है जंता का जो मेंडेट है वो कॉंग्रेस के साथ है वो इंडिया गटबंदन के साथ है दिल्ली में 7 सीटों का क्या रहेगा क्या उमीद है मुझे पूरा विश्वास है लगबग 5 से 6 सीटे हम दिल्ली में भी जीतने जा रहे है तो क्या आम आदमी पार्टी के साथ कॉंग्रेस पार्टी का जो गटबंदन है याईनिए इंडिया के दोनों प्लेयर है तो इसका क्या आसर देख एक अच्छा गटबंदन हुआ है देखे यह हमारा लोकसभा के लिए समिदान को बचाने के लिए गटबंदन बना था जिसका नाप इंडिया गटबंदन रहा है उसमें आमादमी पार्टी दिल्ली में कॉंग्रेस के साथ आई है और मुझे खुशी है कि एक मजबूत गटबंदन बना और जिसके नतीजा यह है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें